हाँ जी, नमस्कार, राधे राधे, हर महादेव, मैं आपका Acharya Dev. आज इस वीडियो में बात करेंगे मेष राशि वालों के लिए अप्रैल 2023 कैसा जाने वाला है। इस माह में क्या-क्या सावधानी रखनी होगी आपको, कहाँ-कहाँ आपको ध्यान रखना होगा, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, धन संपदा की क्या स्थिति है, भूमि भवन वाहन में कोई कष्ट तो नहीं है, संतान संबंधी एजुकेशन संबंधी कोई परेशानी तो नहीं, जीवन साथी का कितना प्यार स्नेह मिलेगा, कर्मा भाव कैसा होगा, भाग्य कितना सपोर्ट करेगा, कोई नवीन परेशानी या नवीन लाभ के योग तो नहीं बन रहे हैं कि आप चूक जाएँ। इन सारी बातों की चर्चा करेंगे। उसके पहले आपसे विनम्र अनुरोध है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। मेष राशि, मेष लगन, ये दोनों लोगों के लिए सूट करेगा। अगर आपकी राशि है तब भी आप देखिए, आपका लगन है तब भी देखिए। लगन पे ज़्यादा एक्यूरेट आएगा राशि के बनस्पत, फिर भी राशि पे आपकी नाम राशि है, कुछ लोगों ने प्रश्न किया नाम राशि पे देखें या चंद्र राशि पे देखें, तो देखिए चंद्र राशि पे ज़्यादा बेहतर है, किंतु आपका नाम ये तो सर्वत्र बुलाया जाता है और शास्त्रकार कहते हैं कि आप सुसुप्तावस्था में हैं, जिस नाम को सुनने से आपके अंदर चेतना आ जाए वो नाम ज़्यादा सक्रिय होता है, तो आपके नाम राशि से भी आप देख सकते हैं। तो केतु महाराज की अश्विनी नक्षत्र की गति है आपकी, शुक्र का भरणी नक्षत्र आपके साथ है और कृतिका सूर्य की तेज दहना शक्ति लेकर चलने वाले आप लोग। स्टार्टिंग करेंगे, आपका हेल्थ कैसा रहेगा, तो आपके लग्नेश अपने से तृतीय जा रहे हैं, जा चुके हैं, जा नहीं रहे, जा चुके हैं और 10 मई तक यहीं रहने वाले हैं और ये आर्द्रा नक्षत्र में प्रवेश कर चुके हैं, ठीक है ना। जब आप माह का आरंभ कर रहे हैं तो मंगल महाराज 27 को ही आर्द्रा में प्रवेश कर चुके हैं और 21 अप्रैल तक यहाँ रहेंगे। तो 27 से लेके 21 तक, मतलब पूरा 21 अप्रैल तक, स्टार्टिंग से लेके 1 अप्रैल से 21 अप्रैल तक आपको सेहत संबंधी विशेष ध्यान रखना होगा। अब देखिए यहाँ पे एक और ख़ास बात यह है कि आपके जो लग्नेश हैं आर्द्रा में जा रहे हैं, यदि आपके कुंडली में राहु अच्छे हैं, क्या राहु अच्छे हैं तो फिर आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं है। यहाँ कुंडली में तभी प्रॉब्लम आएगी जब आपके राहु कुंडली में ख़राब हैं। तो कुंडली उठा के चेक करिए राहु की क्या कंडीशन है। राहु सही पोजीशन में है, डेफिनेटली आपको लाभ होगा। राहु तीसरे के हैं, छठवें के हैं, एकादश के हैं, दसम के हैं, डेफिनेटली शुभ लाभ देंगे, क्योंकि राजा जा रहा है ना, कुंडली का राजा भ्रमण कर रहा है, तो राजा की अनदेखी नहीं कर सकते। हाँ, ये प्रॉब्लम में है, ये गलत जगह बैठा हुआ है, तो यहाँ पे आप फंसते हुए नजर आएंगे। आपका शरीर जो है ना अकड़न महसूस करेगा, चैतन्यता की कमी रहेगी।
आपकी कुंडली में अगर देखें धनात्मक स्थिति क्या रहेगी तो शुक्र महाराज आपके व्यापार के स्वामी हैं और शुक्र महाराज आपके धन के स्वामी हैं। ऐसे शुक्र महाराज 6 अप्रैल तक में इसमें 6 अप्रैल को वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। तो वृषभ में प्रवेश करना बेहतर परिणाम देने वाला है, क्योंकि राहु से डिस्कनेक्ट हो जाएँगे। राहु अभी कनेक्ट करके रखा था, तो धनात्मक दृष्टिकोण से पूरा माह आपके लिए बेहतर जाने वाला है। धन के दृष्टिकोण से पूरा माह आपके लिए बेहतर जाने वाला है, क्योंकि शुक्र महाराज धन भाव के स्वामी होकर, व्यापार कर स्वामी होकर अपने ही राशि में गोचर करेंगे। और कोई भी ग्रह जब अपने राशि में गोचर करता है तो जीवन में आपको श्रेष्ठ परिणाम देने वाला है। यहाँ पे सूर्य के कृतिका नक्षत्र में, चंद्रमा के रोहिणी नक्षत्र में और मंगल के मृगशिरा नक्षत्र में इनका प्रवेश होगा, जो कि आपको रोहिणी विशेष लाभकारी होगा, विशेष लाभ देने वाला है, सुख की प्राप्ति कराने वाला होगा। तो शुक्र महाराज आपको बेहतर परिणाम दे के जा रहे हैं। अपने जीवन साथी से प्रेम स्नेह बनाए रखिएगा, लाभ के जीवन में कोई कमी नहीं होगी। कमी तभी होगी जब जीवन साथी से आप संबंध खराब करेंगे। देखिए, सदैव कुंडली के अनुसार की पॉइंट को पकड़िए, कौन सी चीज़ें कहाँ पे जाके क्रिएट होंगी। तो आपको धन चाहिए ना, तो जीवन साथी से बना कर रखिए। जीवन साथी जो बोलता है ठीक है, आप ऑफिस में काम करते हैं, बास की दस बातों को, फालतू बातों को सुनते हैं क्योंकि अधिकारी है। जीवन साथी की बातों को सुनिए ना, मार्ग मिल जाएगा आपको, प्रेम बना रहेगा। आपके कुंडली में आपके जो पराक्रम के स्वामी हैं, आपके जो ऋण रोग के स्वामी हैं, वो भी धीरे से जा रहे हैं खष्टम भाव, सॉरी द्वितीय भाव में, वृषभ में। देखिए, शुक्र और बुध की जो युति है <clears throat> Lakshmi Narayan योग बनाते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, आपके कुंडली में अभी गुरु अस्त हो रहे हैं, गुरु अस्त हो रहे हैं और आगे चल के गुरु चंडाल योग भी बनेगा। और गुरु चांडाल योग आपके लगन में बनेगा। लगन में जब बनता है तो चारित्रिक दोष आ जाते हैं। बुध शुक्र की उपस्थिति यही बताती है कि थोड़ी सी काम वासना को भड़का दी जाती है। खष्टेश बुध का आपके द्वितीय के साथ गोचर होना शुभ परिणाम देने वाला नहीं है। मित्रों पे आप पैसा उड़ाएंगे, दोस्तों के साथ पार्टी में आपके पर्स पहले निकलेंगे, कहीं पे आप पैसे दे देंगे जिसमें पैसे वापस नहीं आएंगे। तो पैसे उनको दीजिए जिनको आवश्यकता है, उनको नहीं जो चीटिंग करके आपसे लेने वाले लेना चाहते हैं, उनको डिस्कनेक्ट करिए। मतलब यार किसके, खाए पिए किसके, तो उनसे रिश्ता किस लिए रखना। जो टूटना है जिस रिश्ते को, उसको कल टूटे उससे बेहतर आज टूट जाए, क्योंकि मतलब के लिए जुड़ा है। तो उनसे डिस्कनेक्ट होना आपके लिए बेहतर परिणाम देगा। ऑनलाइन चीटिंग से बचिएगा, ऑनलाइन चीटिंग हो सकती है। मोबाइल पर्स वगैरह संभाल के रखिएगा, नहीं आपस में जहाँ बैठते हैं वहीं खो जाने की संभावनाएं दिखाई दे रही हैं।
आपके कुंडली में जो सूर्य नारायण है, सूर्य नारायण पंचम भाव के अधिपति होके वर्तमान में व्यय भाव में गोचर कर रहे हैं और यह गोचर करेंगे आपके 14 अप्रैल को मेष राशि में गोचर करेंगे तो 14 अप्रैल तक थोड़ा सा उदर संबंधी परेशानी आपको हो सकती है। प्रेम आपका डिस्कनेक्ट हो सकता है, प्रेम में भी परेशानी हो सकती है। इसके बाद आपका व्यक्तित्व चमकना शुरू होगा। तो 14 अप्रैल वो डेट है जहाँ से आप पुरानी चीज़ों को किक करके, डिस्कनेक्ट करके द्रुत गति से आगे बढ़ेंगे, कोई आपको रोक नहीं सकता। अश्विनी में सूर्य नारायण को रोकना किसी के बस की बात नहीं है। अश्विनी में ही सूर्य नारायण उच्च के होते हैं, क्योंकि सूर्य नारायण क्या है, तेज दहना शक्ति इनके पास है और केतु के अश्विनी नक्षत्र में गति चल, गति लेकर चलते हैं। आग की लपट उठ रही हो, द्रुत गति से आग जा रही हो, भाग रही हो, कौन सामना करेगा? सब कुछ चला दिया जाएगा। तो आपकी बुद्धि बहुत द्रुत गति से काम करेगी। ध्यान रखिएगा, यहाँ पे राहु भी बैठा हुआ है, तो राहु क्या है, धुआं धुआं ज्यादा करेगा, राहु धुआं धुआं ज्यादा करेगा। तो अपनी क्षमता को पहचाने, क्षमता के अनुसार काम करें, बेहतर परिणाम मिलेगा। आपके कुंडली में जो मंगल महाराज हैं वो ऑलरेडी आपके जिजीविषा के स्वामी हैं, आपके लग्नेश हैं और राहु के नक्षत्र में जा रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा योग प्राणायाम करना आपके लिए श्रेष्ठ परिणाम देने वाला है। गुरु महाराज अस्त हो रहे हैं, गुरु महाराज द्वादश भाव में ही चल रहे हैं, रेवती नक्षत्र में चल रहे हैं और वो एक अप्रैल से लेकर तीन मई तक अस्त हो रहे हैं। अब जो गुरु का अस्त होना आपकी कुंडली में है वो बहुत बेहतर परिणाम देकर नहीं जाएगा। देखिए, गुरु का अस्त होना बहुत नॉर्मल घटना नहीं है, क्योंकि गुरु सर्वाधिक भावों में अपना प्रभाव डालने वाले हैं। गुरु आपके धर्मा के स्वामी हैं, आपके पूर्व जन्म के जो शुभ कर्मा है उसके स्वामी हैं। गुरु इस जीवन में आपको कहाँ पे पैसा खर्च करना है उसके स्वामी हैं। गुरु का प्रभाव जो है आपके थर्ड हाउस फोर्थ हाउस पे है। गुरु का प्रभाव आपके सेवेंथ हाउस और एट्थ हाउस पे है। गुरु का प्रभाव आपका इलेवेंथ हाउस और ट्वेल्थ हाउस पे है। तो छह भावों पे प्रभाव है और गुरु स्वतः आपके नवम और द्वादश के अधिपति हैं। पांच दृष्टि, तीन दृष्टियां रखते हैं, तो छः दो आठ तीन ग्यारह, ग्यारह भावों पे एक साथ प्रभाव रखते हैं। इसलिए गुरु का अस्त होना बहुत शुभ परिणाम देने वाला नहीं होता था। गुरु के मंत्रों का जाप करना श्रेष्ठ परिणाम देने वाला होगा आपके लिए। शनि महाराज, शनि महाराज आपकी कुंडली में चल चुके हैं अपने मूल त्रिकोण राशि में ही, वो राहु के शतभिषा नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। शतभिषा नक्षत्र, अगर आपकी कुंडली में राहु है ना, तो इसमें आप जादूगर हैं। आप वातावरण क्रिएट कर सकते हैं, परिस्थितियों को अपने अनुसार मोड़ सकते हैं। वो अद्भुत क्षमता आपके अंदर वर्तमान में विद्यमान हो चुकी है।
शनि का शतभिषा नक्षत्र में गोचर करना ससयोग क्रिएट करने वाला है। सॉरी, लाभ के घर में गोचर करने कर रहे हैं तो लाभ में ससयोग क्रिएट होगा। लाभ आपको यत्र तत्र सर्वत्र मिलेगा, लाभ यत्र तत्र सर्वत्र। पुराना जो आपका बहुत दिन का बैंक बैलेंस है, कोई दोस्त पैसा लिया है, सरकार से कुछ आपके पैसे रुके हुए हैं, वो पैसे आपके वापस नहीं हो रहे हैं ना, अचानक आप देखेंगे इस बीच आप वार्ता करिए, पैसे आपके वापस लौटेंगे, बुला के देंगे, भाई अपना पैसा ले जाओ यार, बहुत दिन से आपका पैसा लिया हूँ, ले जाओ। तो यहाँ पे अचानक इस तरह का होगा। पॉइंट क्या है कि कुंडली में राहु अच्छा होना चाहिए। राहु अच्छा है तो सरकार से लाभ, पिता से लाभ, बड़े भाइयों से लाभ, प्रेम से लाभ, बुद्धि से लाभ, जीवन साथी भी लाभ के मार्ग पर प्रशस्त होगा। तो शनि श्रेष्ठ परिणाम आपको देने वाले हैं। राहु महाराज की बात करें तो राहु महाराज ट्वेंटी फरवरी से ही आपके लिए स्पीड पकड़ चुके हैं, ठीक है ना, और अभी वो और बेहतर कर रहे हैं। तो अप्रैल बीस तारीख के बाद भरण पोषण कराने की कोशिश करेंगे। नहीं नहीं, अप्रैल बीस के बाद आपको अपनी गति पे कंट्रोल करना होगा। अप्रैल बीस के बाद गति पे कंट्रोल करना होगा, क्योंकि मिथुन नवांशा में यहाँ से चलेंगे तो बीस तक तो बल्ले बल्ले है। आपके केतु के नक्षत्र में चल रहे हैं, अश्विनी नक्षत्र में, और चंद्र के नवांशा में चल रहे हैं, सुख के नवांशा में चल रहे हैं, तो राहु सुख देना चाह रहे हैं। यहाँ से फिर वो चलेंगे मिथुन नवांशा में, और मंगल मिथुन में है इस समय, आर्द्रा में है, तो गति पे कंट्रोल करके चलिएगा, नहीं दुर्घटना आपको नुकसान दे सकती है। केतु महाराज सप्तम भाव में है, स्वाति नक्षत्र में है। स्वाति मतलब परेशानियों को काटने वाला, थोड़ा तपा रहे हैं, थोड़ा निखार रहे हैं, तो जीवन साथी भी प्रेशर में है, लेकिन जीवन साथी को वो कांच से हीरा बनाने की ओर ले जा रहे हैं। थोड़ा जो संघर्ष है वो उनको आगे सफलता प्राप्त करना है, इसलिए संघर्ष देकर जा रहे हैं। तो धनात्मक दृष्टिकोण से अप्रैल का माह बेहतर जाएगा। इस बीच में अचानक आपके कोई मित्रगण बताएंगे फला शेयर बहुत स्पीड से भाग रहा है, हमने एक्सपर्ट से बात की है, इस शेयर में आप लगा दो दस हज़ार रुपये और ये एक साल बाद आपको चालीस हज़ार रुपये देगा, या इस शेयर बहुत अच्छा चल रहा है, इसमें फटाफट पैसे लगाओ, दो दिन के अंदर लाखों कमाएंगे। डूब जाएगा, डूब जाएगा आपका पैसा, क्योंकि षष्ठेश जो है द्वितीय भाव में गोचर कर रहा है, तृतीयेश अपने से द्वादश जाके द्वितीय भाव में गोचर कर रहा है, तो मित्रों पे बहुत भरोसा मत करिए, मित्र पैसा डुबो देंगे इस टाइम। और आपका लग्नेश मित्रों के घर में जाके आर्द्रा में फंस रहा है, मित्र फंसा देंगे। तो शेयर मार्केट को थोड़ा प्रणाम करिएगा, एक महीने के लिए दूर रहिएगा। आपके लिए मंगलमय शुभकामना। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, मुस्कुराते रहिए।